हेलो दोस्तों, नमस्कार। मेरी हरी भरी बगिया में आपका स्वागत है। आज हम बात करने वाले हैं केले के पौधे पर। केले का पौधा वैसे तो घर में लगाना बहुत शुभ होता है, तो आज हम इसी पर बात करने वाले हैं कि केले के पौधे को घर में लगाना चाहिए या नहीं लगाना चाहिए, और यदि लगाना चाहिए तो किस जगह पर लगाना चाहिए, और इसके क्या हमें फ़ायदे मिलते हैं और क्या इससे हानि होती है, इसके बारे में आज हम बात करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं और जानते हैं कि केले के पौधे को घर में लगाना चाहिए या नहीं लगाना चाहिए। तो हिंदू धर्म के अनुसार केले के पौधे को घर में लगाना बहुत शुभ और पवित्र माना गया है, लेकिन कुछ जानकार लोग केले के पौधे को घर में लगाने से मना करते हैं। इसके पीछे उनका कुछ रीज़न होता है, कुछ तर्क होता है, तो उसको भी जान लेते हैं। किन परिस्थितियों में केले के पौधे को घर में लगाना अशुभ माना गया है, तो आइए जानते हैं कि वो कौन सी परिस्थिति है जिसमें कि केले के पौधे को घर में लगाना अशुभ माना गया है। केले का पौधा एक आम पेड़ नहीं होता है, बल्कि एक पवित्र पौधा है। इसकी पूजा की जाती है। घर में लगाते समय कुछ सावधानियाँ रखना बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है। इसे लगाने से लेकर इसकी देखभाल तक के लिए कुछ खास नियम का पालन करना ज़रूरी होता है, तभी ये केले का पौधा हमें शुभ फल देता है, अन्यथा इसका बुरा प्रभाव हमारे जीवन पर पड़ता है। विद्वानों के अनुसार केले के पौधे में देव गुरु बृहस्पति और भगवान विष्णु का वास होता है, जो हमारे जीवन में सुख समृद्धि लाते हैं। यदि घर में केले का पौधा गलत जगह पर लगा दिया जाए या इसकी सही देखभाल ना की जाए तो परेशानी बढ़ जाती है। अब बात आती है कि केले के पौधे को किस जगह पर कहाँ पर लगाएँ। तो केले के पौधे को हमेशा ईशान कोण में लगाया जाता है, और यदि आपका ईशान कोण खाली नहीं है, ऐसी दशा में आप या तो उत्तर में लगा दें या तो पूर्व में लगा दें। ये दिशाएँ भी इसके लिए बहुत शुभ मानी गई है। केले के पौधे को हमेशा घर के पिछले हिस्से में लगाना चाहिए, मेन गेट के पास बिल्कुल भी ना लगाएँ। केले के पौधे के आसपास हमेशा सफाई रखें और नियमित रूप से पानी दें। गुरुवार के दिन केले के पौधे की पूजा करें और हल्दी से इसका पूजन करना विशेष माना गया है, और घी का दीपक जलाएं। अब बात करते हैं कि केले के पौधे को कहाँ नहीं लगाना चाहिए। तो केले के पौधे को दक्षिण पश्चिम दिशा में बिल्कुल भी नहीं लगाना चाहिए। केले के पौधे को कांटे वाले जहाँ पौधे हो उस जगह पर बिल्कुल भी ना लगाएं। और भगवान नहलाते हैं अपन, उस पानी को भी केले के पौधे पर बिल्कुल ना डालें, सूखे हुए फूल ना डालें, इस बात का विशेष ध्यान दें। अब बात करते हैं कि केले के पौधे से हमें क्या लाभ होता है, क्या शुभ परिणाम प्राप्त होता है। तो केले के पौधे को घर में लगाने से संकट से छुटकारा मिलता है।
हर शुभ काम में केले के पत्ते का यूज़ किया जाता है। केले के पत्ते पर भोजन करने से आयु बढ़ती है, आरोग्य में वृद्धि होती है। गुरुवार के दिन पेड़ के समीप बैठकर घी का दिया जलाए तो धन का संकट दूर होता है, ऐसा माना जाता है। तो चलिए वीडियो ख़त्म करते हैं और केले के पौधे के बारे में जो आज मैंने जानकारी दी है वो आपको कैसे लगी कमेंट करके ज़रूर बताइए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you for watching this video.